पौडी को परेटन नगरी बनाने की बात हमेशा होती है और उस कड़ी में एक यहाँ पे गेस्ट हाउस बन रहा है गड़वाल मंदल विकास निगम का ये जो उत्तराखंड के मुख्यमंत्री है खंडूडी जी जो की पौडी से ही बिलॉंग करते हैं उनके पहले जो कारेकाल था उस दौरान 2009 में स्विकिर्थ हुआ था लेकिन नौ सालों में भी ये बन के पूरा नहीं हो पाया है और यहां से जो यह जो जगह है यहां से हिमाले बहुत खुबसूरत दिखाई देता है और मेरी दाही तरफ जो आप पीछे जंगल देख रहे हैं वहां पे रांसी स्टेडियम मौजूद है जो की एसिया में उचाई में दूसरे इस्थान में आता है और मैं कैमरा मेन को कहूँगा कि वह बाई तरफ दिखाए जो उपर आप पहाड़ी देख रहे हैं वहां पर प्रसिद्ध किंकालेस्वर जो मंदिर है अबी इस्तित है तो जब भी परेटक यहां पे पहुँचेगा तो इससे बहतरी जगा कोई हो नहीं सकती कि वह हिमाले भी देख सके रांसी स्टेडियम भी जा सके किंकालेस्वर मंदिर भी जा सके और पॉड़ी के तमाम परेटक इस्तलों का यहां से दीदार कर सके मेरे साथ इस समय मातवर सिंग नेगी जी है जो की खंडूरी जी के इस समय सांसत प्रतिनीदी भी है और बी जेपी की जो राज्य कारे समीती है उसके सदर से भी है उनसे बातचीत करते है नेगी जी आपका हमेशा प्रियास रहा है कि पॉड़ी को परेटन मांचितर पर लाया जाए यहां पर कुछ ऐसी चीजें बनाई जाए जिससे की जो परेटक यहां पर आए उसको यहां पर रहने की सुविदा मिले उस कड़ी में यह गेस्ट हाउस भी बन रहा था क्या कारण रहे कि पिछले नौ साल में यह पूरा नहीं होगा है यह पौडि का दूरबागया है कि हम पौड़ी में जिसले का प्र्यास कर रहे हैं वो प्रयास सबलने हो रहे हैं मैंने मुख्यमंत्री खंडूर जी के द्वारा के प्रयासों से हमने ये साथ बेट का प्रेटा का आवास कराया था, लेकिन दुर्भागे की बात है कि ये कार्या आज तक पूर नहीं हुआ, ये कार्या जाव शुरू हुआ था, इसका कार्या मेरे द्वारा स्विकृत कराया अज़ा स्कृचा कराया था, इसका कार्या को मेरे को दिया गया था, मैंने इसकी डायान जाम प्रयासों से जामीन करवाई था, इसके बात एसका कार्या था, तो मैंने इसकी पिलिंद का कारिय किया था उसके बाद ये काम मैंने छोड़ दिया था क्योंगर दिकतें बहुत सारी आ रही थी तो उसके बाद ये किसी दुश्री अन्यपाल्ठी को यह काम दिया गया था, उन्होंने इसके ग्राण फ्लोर, फश्ट फ्लोर के दो च्छत डाल दी थी, उसके बाद इसको छोड़ दिया था, लेकिन उसके बाद भी यह कार्या ऐसा ही पड़ा हुआ था, जब हम बार-बार इसका प्रियास कर रहे थे, लेकिन उसमें भी कोई सुनवाई नहीं हुए, फिर इसके तीन-चार बार टेंडर हुए, जब टेंडर हुए तो कोई भी पाल्ट इहाई इसके लिए नहीं आई, फिर गड़वाल मंडल विकास ने कमने हम से अनुरोध किया कि आप इस कारे को करो, फिर क्योंकि यह जगे मैंने फ प्रियास किया, और उसके बाद फिर मजबरान ये काम मुझको लेना पड़ा, अब मैं इस कारे को कर रहा हूँ, और जो अनुवन्द मेरा है, संभावत है मैं इसे दो-तिन मैने में इसको पूर्ण कर दूँगा, अभी इसमें जो कितने कमरे बनेंगे, क्या सुध है रहेग तो क्या उमीद करेंगे, कब तक बन जाएगे? सत्पाल महराज और उपर से सांसत, जिन्होंने इसे स्विकृत किया, खंडूडी जी जो पूरु मुख्यमंत्री भी रहे, वो भी अभी कारे काल उनका है, तो उमीद करेंगे कि आगले तीन महिने में ये गेस्ट हाउस यहाँ पर बनके तयार हो जाएगा, और मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ कि जब भी आप कभी पौडी आएं और इस जगह पे आप रुकेंगे तो वाकई आपको लगेगा कि आप स्वर्ग में हैं, जागो उत्राखंड के लिए पौडी से आसुतोस नेगी फिए के लिए अवाँ